आज सजग इंडिया आपको लेकर चलेगा उत्राखन के प्रसिद्ध मंदिर जिसे संतला देवी मंदिर के नाम से जाना जाता है ये प्राचीन और लोग प्रियधार्मिक स्थल प्रदेश की राजधानी देहरादून से 15 किलोमीटर की दूरी पर हरे भरे घने जंगलों के बीच में संतला देवी मंदिर इस क्षेत्र में रहने वाले लोगों के विश्वास का प्रतीक तो है ही पूरे देश से भी लोग संतला देवी मंदिर के दर्शन करने के लिए पहुँचते हैं संतला देवी मंदिर को शांतला देवी भी कहा जाता है यह मंदिर देवी संतला और उनके भाई संतूर को समर्वित है और इस धार्मिक स्थल के प्रती लोगों की गहरी आस्था भी है कहा जाता है कि यदि कोई भी वक्त सच्चे मन्स से मनुकामना करता है उसकी मनुकामना देवी संतला जरूर पूरी करती है मानता ये भी है कि शनिवार के दिन संतला देवी की मूर्ती पत्थर में बदल जाती है संतला देवी मंदिर के बारे में ये कहा जाता है कि मुगलों से लड़ते लड़ते जब संतला देवी और उनके भाई को एहसास हुआ कि वो मुगलों से लड़ने में सक्षम नहीं है दोनों ने इसी स्थान पर अपने दोनों हतियार फैंट दिये और प्रातना शुरू कर दी उसी समय चारों और दिवी प्रकाश फैला और वो दोनों पत्थर की मूर्तियों में बदल गए इसके बाद संतला और गड़ में खुद बखुद एक मंदिर भी बन गया जिस दिन संतला देवी और उनके भाई के पत्थर की मूर्ति में बदलने की घटना हुई थी वो शनिवार का दिन था इसलिए इस दिन बड़ी संख्या में श्रद्धालो संतला देवी मंदिर पहुँचते हैं संतला देवी मंदिर के दर्शन करने के लिए आने वाले श्रद्धालो देहरादून नगर में टपकेश और महादेव मंदिर, लाखा मंडल मंदिर और महासुदेव का मंदिर के भी दर्शन कर सकते हैं तो अगर आप भी उत्राखंड की राज़ानी देरदून पहुंचे तो मास संतला देवी के दर्शन जरूर करें